तो अब हम करेंगे question number three. Question number three के लिए हमारे पास इसको स्टेटमेंट को पढ़ता हूँ, आप समझाता हूँ आपको ये क्या लिखा हुआ है। कह लें recall pi is defined as the ratio of circumference say C of the circle to its diameter say D. ये कह रहे हैं कि पाई जो है, जो पाई है हमारे पास, आपने पाई पढ़ा होगा ना सरकमफ्रेंस में टू पाई आर होता है उसका फॉर्मूला, सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला आपने बनाया है, circumference is equal to is equal to two pi r, आपको याद है, ठीक है। तो ये सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला एक्चुअल में ऐसे नहीं है कि ये क्या है कि पाई कहाँ से डेवलप कहाँ से हुआ, पाई कहाँ से बना। ये सपोज आप एक सर्कल लीजिए ऐसे, ठीक है, तो जो पाई बनाया गया था वो पाई एक्चुअल में डायरेक्टली पाई नहीं बना, उसकी एक रेशो ली गई, तो उस रेशो का नाम हमने पाई रख दिया। तो ये एक सर्कल है, सपोज ये एक सर्कल है, तो ये इसका रेडियस है, तो ये पूरा इसका डायामीटर है, ठीक है। अब डायामीटर एंड जितना बड़ा डायामीटर होगा, आप जानते हो कि अगर मैं बड़ा डायामीटर कर दूं ऐसे तो सरकमफ्रेंस उतना ही बड़ा हो जाएगा, अगर मैं छोटा कर दूं डायामीटर तो सरकमफ्रेंस उतना ही छोटा हो जाएगा। इसका मतलब है कि ये दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शन है। अगर डायामीटर बड़ा होता है तो रेडियस सपोज बड़ा होता है तो सरकमफ्रेंस भी बड़ा होता है, ठीक है। तो उसमें से एक चीज़ बन के आई थी हमारे पास कि जो इसका सरकमफ्रेंस है, सरकमफ्रेंस क्या होता है, जो आउटर एरिया, जो आउटर सॉरी आउटर बाउंड्री, जो ये वाली बाउंड्री है ऊपर वाली, ठीक है, यहाँ से शुरू होती है ए पॉइंट से और दोबारा फिर ए पॉइंट पे ख़त्म हो जाए, तो इसको मेजरमेंट करना, इसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं। ये सरकमफ्रेंस भी उतना ही बड़ा हो जाएगा, अगर ये सर्कल बड़ा होगा तो सरकमफ्रेंस भी बड़ा होगा, ऑब्वियसली एरिया भी बड़ा होगा, ठीक है, तो सरकमफ्रेंस भी उतना ही बड़ा हो जाता है। तो इसलिए ये तीनों चीज़ें आपस में, अगर डायामीटर बड़ा होता है तो सरकमफ्रेंस भी बड़ा होता है, ठीक है, डायामीटर बड़ा होता है तो सरकमफ्रेंस भी बड़ा हो जाता है। तो इसका मतलब हुआ कि डायामीटर एंड सरकमफ्रेंस आपस में एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शन हुए। तो उसमें से एक वैल्यू हमारे पास निकल के आई थी, कोई भी इसमें कोई भी वैल्यू, सपोज ये अगर मैं इसका सरकमफ्रेंस रेडियस दो है तो डायामीटर फोर हुआ इसका, तो इसका कोई सरकमफ्रेंस मेज़र करना कोई इतना बड़ी बात नहीं है, वो मुश्किल नहीं है। आपने यहाँ पे कोई मेज़रमेंट वाला स्केल रखना है, यहाँ पे इसको ऐसे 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 थ्रेड के साथ भी आप मिन सक काउंट कर समय मेज़र कर सकते हो, इसको बाद में आप स्केल के साथ इसे मेज़र कर लीजिए, ठीक है। आउटर एरिया, आउटर बाउंड्री को मिलना, मेज़र करना कोई इतनी बड़ी मुश्किल बात नहीं है। तो ए से शुरू किया, ए पे दोबारा फिनिश होगा, तो उसके लिए कोई भी आप इंस्ट्रूमेंट यूज़ कीजिए, इसको मेज़र कर सकते हो। तो इन दोनों को आपस में डिवाइड किया तो हर बार वैल्यू सेम आएगी। अगर आप दो से लोगे, तीन से लोगे, चार से होगा, पाँच से होगा, कुछ भी वैल्यू आए, दोनों को डिवाइड कर दीजिए तो वैल्यू हर बार सेम आएगी। सेम का मतलब अप्रॉक्सीमेट आएगी, हर बार अप्रॉक्सीमेट कोई वैल्यू आएगी, ठीक है, कोई भी वैल्यू आएगी उसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आएगी। मुझे नहीं पता ये कितनी वैल्यू है, मेजर करना आपका काम है, ये एक्टिविटी है एक, दिस इज एन एक्टिविटी, ठीक है। आप एक कोई भी एक पेज ले लीजिए, उसको आप ऐसे सर्कल की शेप में कट कर लीजिए ऐसे, ठीक है। तो उसको आपने यहाँ से पेज को आपने यहाँ से डायमीटर भी मेज़र करना है, डायमीटर कितना है, तो इसको इसकी लेंथ को भी मेज़र करना है, आउटर वाली लेंथ कितनी है, दोनों को डिवाइड करोगे, आउटर जो लेंथ है उसको हम सरकमफ्रेंस बोलते हैं, और डायमीटर को मेज़र करोगे तो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू सेम आएगी हर। आप चाहे चार सर्कल छोटा लीजिए बड़ा लीजिए, जो भी सर्कल आप बनाइए उसकी वैल्यू सेम आएगी हर बार, अप्रॉक्सीमेट सेम आएगी। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, अप्रॉक्सीमेट सेम आएगी, एग्जैक्टली सेम नहीं आएगी। तो उसकी कुछ वैल्यू आएगी 3.14 ऐसे, जब भी आप डिवाइड करोगे तो उसकी वैल्यू ऐसी ही आएगी 3.14, ठीक है। ना तो 3 आएगी ना 4 आएगी ना 3.123 ऐसे नहीं, मीन्स यही ऐसी ही एक वैल्यू आएगी। 3.3 हो वन थ्री हो सकती है, वन फाइव भी हो सकती है, ठीक है। तो ऐसी इसकी वैल्यू आएगी अप्रॉक्सीमेट हर बार। तो ये वाली जो वैल्यू है 3.14, जहाँ 22/7 ऐसी कुछ फ्रैक्शन में लिखोगे तो आप ऐसी वैल्यू आपको मिल जाएगी 22/7, ऐसी हर बार वैल्यू ऐसी ही आई। तो इस वैल्यू को उसने एक नाम दे दिया that is known as a pi, तो उसका नाम लिख दिया पाई, ठीक है। तो ये पाई हो गई। अब हमारे पास जो क्वेश्चन है ये इसकी स्टोरी है पाई की। पाई की स्टोरी क्या है कि कुछ नहीं है, एक सर्कल लिया, सर, छोटा सर्कल, बड़ा सर्कल, उससे बड़ा, तीन चार सर्कल आप ले सकते हो, ठीक है। पेज के आप कट कर लीजिए, उसको सर्कल बना लीजिए। हर सर्कल का डायामीटर अलग है तो सरकमफ्रेंस भी अलग है, ठीक है। अगर डायामीटर छोटा है तो सर्कल छोटा है, उसका सरकमफ्रेंस भी छोटा होगा। डायमीटर बड़ा ले लिया, सरकमफ्रेंस भी बड़ा हो गया। और अगर आप उसको दोनों को डिवाइड करोगे, सरकमफ्रेंस एंड डायामीटर को, छोटे वाले को डिवाइड करोगे तो भी वैल्यू 3.14 आएगी, सबसे बड़े को करोगे तो भी वैल्यू 3.14 आएगी, ठीक है। जो भी आप सर्कल लोगे, जितना भी सरकमफ्रेंस आएगा उसको उसके डायमीटर से डिवाइड करने से वैल्यू आएगी 3.14 अप्रॉक्सीमेट, ठीक है। तो ये जो वैल्यू है इसको हम, इसका नाम रख दिया पाई, ये इसका नाम हो गया पाई। अब हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारा?
Recall pi is defined as a ratio of circumference. तो कैसे आपने बताया कि जो पाई है वो रेशियो है circumference C and diameter D की। तो ये हमने एक एक्टिविटी से इसको बता दिया, ठीक है। हमने कहा take a circle with the diameter जो भी है आपका 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, व्हाटएवर जो भी आप चाहते हो, तो उसका सरकमफ्रेंस आपने मेजर कर लिया, ठीक है, सरकमफ्रेंस इज दिस, तो उनको डिवाइड किया आपने, जो भी आपको आंसर आया वो आपने लिख दिया। Another circle with the diameter of 4 and 5 जो भी है डायमीटर आप लेते हो, उसका सरकमफ्रेंस अलग से आएगा, उसको भी आपने डिवाइड किया, उसकी वैल्यू भी सेम आ गई। अनदर सर्कल आप चाहो तो 3 ले सकते हो, 2 से भी काम चल जाएगा। थर्ड वन लेंगे तो उसकी वैल्यू भी सेम आएगी। So we can say that the ratio of circumference and diameter will be same, is denoted as pi. यहाँ तक का काम आपका हो जाएगा एक्टिविटी की हेल्प से, ठीक है। ये एक्टिविटी है, ये एक्टिविटी आपको परफॉर्म करनी पड़ेगी। That seems to be contradict the fact that pi is a irrational. तो इसका मतलब ये है कि पाई इरेशनल नंबर है, हमें जानते हो, मगर ये चीज तो इरेशनल ना तो सी इरेशनल है, बिकॉज सरकमफ्रेंस आपकी कोई वैल्यू आएगी, आप मेजर करोगे तो कोई वैल्यू ऐसी आएगी जैसे 12.4 या पूरी वैल्यू भी आ सकती है, कोई नंबर ऐसा भी आ सकता है कि 13 आ जाए, 14 आ जाए, 15 आ जाए। तो ना तो आपका सी इरेशनल होगा, ना आपका डी इरेशनल होगा, ना तो सी इरेशनल है ना डी इरेशनल है, मगर पाई इरेशनल है, ठीक है, पाई इरेशनल होगा। वो क्यों होगा? बिकॉज उसकी वैल्यू हर बार सेम नहीं आएगी। 3.14 एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी हमें, ठीक है। सी अपॉन डी की exact value we can not find, यहाँ पे आप लिखोगे we can not find the exact value of C upon D, that is pi, ठीक है। इसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आएगी, alwaysly gives the approximate value, always gives approximate value. Approximate कैसी होगी इसकी वैल्यू? जैसे 3.142347578 ऐसे इसकी वैल्यू चलती जाएगी, कभी फिनिश नहीं होगी, ठीक है। तो ये ऐसी वैल्यू अगर चलती जाए तो उसको बोलते हैं इरेशनल नंबर। तो इसकी वैल्यू जो है इरेशनल आएगी, ठीक है। ये रीऑकरिंग होगा, दोबारा दोबारा आने वाली चीज है, रीअकरिंग वैल्यू होगी इसकी। रीअकरिंग होने के कारण ये एक हमारे पास इरेशनल नंबर बन जाएगा। This is the ir recurring decimal expression, इसको हम यहाँ पे लिखेंगे रीअकरिंग डेसिमल एक्सप्रेशन, ठीक है। तो रीअकरिंग डेसिमल एक्सप्रेशन को हम इरेशनल नंबर बोलते हैं। ये हमारी कॉन्ट्राडिक्ट, इसको हमें पता है कि ना तो सी ही इरेशनल नंबर है ना डी। हमने बोला है कि दो नंबर्स जो हैं रैशनल एंड इरेशनल नंबर, जिनमें से एक नंबर हमारे पास इरेशनल हो जाए, चाहे वो डिवीज़न में हो, चाहे वो मल्टीप्लाई में हो, चाहे एडिशन में हो, चाहे सब्ट्रैक्शन में हो, तो वो एक इरेशनल नंबर हो जाता है। कैसे भी हम उसे सॉल्व करके निकाल लेते हैं, वो इरेशनल नंबर हो जाता है। मगर यहाँ पे क्या कंडीशन है, ना तो सी इरेशनल नंबर है ना डी इरेशनल नंबर है, मगर उनकी डिवीज़न जो है वो इरेशनल नंबर आ जाती है, इसलिए इसको कॉन्ट्राडिक्ट कहा गया है। तो आप कैसे इसको रिजॉल्व करेंगे, तो हमने बता दिया कि सी भी इरेशनल नंबर नहीं है, डी भी इरेशनल नंबर नहीं है, मगर जब इसे डेसिमल, जब इसे डेसिमल एक्सप्रेशन में लिखते हैं तो ये रीअकरिंग डेसिमल एक्सप्रेशन आती है जिसको हम इरेशनल नंबर बोलते हैं, ठीक है। अगर रीअकरिंग डेसिमल एक्सप्रेशन आ जाए किसी भी दो रैशनल नंबर को डिवाइड करने के बाद, तो फिर वो इरेशनल नंबर हो जाती है। ये सारी स्टोरी थी, ऐसे ये एक स्टोरी है जो आपने लिखनी भी है, ठीक है। मैंने सारी आपको सुना दी है, ठीक है। तो इसको आपने कॉपी पे लिखना है, जैसे भी आप चाहो इसे लिख सकते हो। दो फिर दोबारा बता देता हूँ, आपने एक सर्कल लेना है, छोटे वाला एक बड़े वाला, उसकी कुछ वैल्यू आएगी सी एंड डी की, ठीक है। वो आपने कॉपी पे पेस्ट कर देना है, ऐसे एक्टिविटी है ये, आपने उसको पेस्ट करना है कॉपी पे। एक छोटा सर्कल एक बड़ा सर्कल, जिसका डायमीटर आपको दोनों का पता होना चाहिए। सरकमफ्रेंस आपने ऊपर से मेजर करना है थ्रेड की हेल्प से, थ्रेड को बिल्कुल बाउंड्री पे लिख लिख रख रख के आपने उसको मेजर कर लेना है कितना बनेगा, और दोनों को डिवाइड करोगे तो उसकी वैल्यू जो है 3.14 अप्रॉक्सीमेट ही आएगी, ठीक है। अगर आपकी चेंज होती है 22/7 फ्रैक्शन में रहने दो तो 22/7 आएगी, ठीक है जी। तो ये हमारा पहला पार्ट सॉल्व हो जाता है कि पाई की वैल्यू जो है C upon D mean C and D की रेशो है, ठीक है। उसके बाद आप बोलोगे कि ये इरेशनल नंबर है, उसके लिए मैंने आपको नीचे लिख के दिया है कि ना तो सी इरेशनल नंबर है ना डी इरेशनल नंबर है। जब इसे डिवाइड करते हैं तो इसकी वैल्यू जो है वो इरेशनल हो जाती है। क्यों हो जाती है? बिकॉज उसके लिए उसकी वैल्यू जो है वो रीअकरिंग डेसिमल एक्सप्रेशन में आती है, इसलिए वो इरेशनल हो जाती है, ठीक है। आगे ये 9.3 हमारे पास इसको रिप्रेजेंट करना है अंडर रूट की टर्म में, ठीक है। नंबर लाइन पे इसको रिप्रेजेंट करना है। इसकी मैं आपको पॉइंट्स लिखवा देता हूँ। पॉइंट्स क्या करें कहेंगे हम, करेंगे क्या, वो पॉइंट्स आप लिख लीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में इसे हम प्रिपेयर करेंगे। पॉइंट्स मैं अभी बता देता हूँ आपको, पॉइंट्स आप लिख लीजिए। पहला पॉइंट आप करा, करोगे, जो भी वैल्यू है गिवन वैल्यू without under root, बिना अंडर रूट के, मींस यहाँ पे 9.2 है ना suppose, without under root, under root आपने मेजर नहीं करना, उसको आपने ड्रॉ करना है ऑन नंबर लाइन। ठीक है, मैं रफली आपको बता देता हूँ कि आपने क्या करना है। सबसे पहले एक नंबर लाइन के ऊपर स्केल की हेल्प से 9.2 की लाइन लगानी है ऐसे, without under root. Under root में आपने मेजर नहीं करना है। 9.2 आए तो 9.2, 9.7 आए तो वो 3.2 आए, 3.5 आए, जो भी वैल्यू हो आपने उसको ड्रॉ कर लेना है। स्टेप टू है हमारे पास, ठीक है, इसको आपने आगे प्रोसीड करना है। 9.2 फर्दर 1 सेंटीमीटर आए, आपने इसको ये 9.2 सेंटीमीटर की आपने 9.2 सेंटीमीटर ही लगाना है, ठीक है। स्केल के ऊपर सेंटीमीटर लिखा होता है, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा, आपने फिर भी सेंटीमीटर लगाना है। तो आगे वाले स्टेप में आपने क्या करना है, जो 9.2 की आपने लाइन लगाई थी ऐसे, उसको आपने 1 सेंटीमीटर आगे बढ़ा देना। दूसरा स्टेप में आपने उसको 1 सेंटीमीटर आगे बढ़ा देना है, ठीक है। तो ये अब पॉइंट के इसके नेम लिख लेता हूँ, ये ए बी एंड सी हो गया। अब थर्ड पॉइंट पे आपने करना है कि बी फ्रॉम पॉइंट बी, आपने बी पॉइंट से एक perpendicular draw a perpendicular, perpendicular को ऐसे लिखते हैं हम, उल्टा टी, ठीक है। इस पे आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर कैसे ड्रॉ किया जाता है ये आप जानते होंगे, ठीक है। ये मैंने बी पॉइंट लिखा, ये ए है, ये सी है, और यहाँ पे आपने कंपास लेके ऐसे उसको खोलना है, ये वाला, ये यहाँ पे, यहाँ पे, और ये ऐसे, सपोज मैंने गलत भी हो जाए, थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए, ठीक है, तो ये ऐसे परपेंडिकुलर बनेगा। मैं स्केल के साथ आपको बना के दिखाऊंगा अभी इसको, ठीक है। ऐसे आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। अब आपने ए सी की फोर्थ पॉइंट क्या है, मेक ए सर्कल, आपने एक सर्कल बनाना है, कितना, with radius of A C, जितनी भी ए सी आपकी होगी, यहाँ पे 9.2 थी, 1 थी, मीन्स 10.2 हो गई। 10.2 का आपने कंपास को खोल के, 10.2 की कंपास ऐसे खोल के आपने, ये ए है, ये सपोज सी है, ये यहाँ पे बी होगा, तो 10.2 इतनी बड़ी आपने कंपास खोल के ऐसे आपने एक सर्कल बना देना है, ठीक है। ये सर्कल बनेगा, ये पहले ही हमने परपेंडिकुलर तो पहले ही बना रखा है यहाँ पे, तो ये यहाँ पे एक कट कर जाएगा डी पॉइंट के ऊपर, ठीक है। डी पॉइंट पे आपको कट करेगा तो बी डी, फिफ्थ पॉइंट है, B D is the Required value of 9.2। ये 9.2 की रिक्वायर्ड वैल्यू है BD, मगर BD हमें चाहिए नहीं, हमने नंबर लाइन तो हमारी ये है, इसको नंबर लाइन बोलते हैं, ये वाली नंबर लाइन आगे जा रही है, ये BD वाली नहीं जा रही, BD वाली नंबर लाइन नहीं है। मिल गई वैल्यू हमें, वैल्यू मिल गई है, BD वाली वैल्यू है, मगर ये हमें चाहिए नहीं, तो चाहिए हमें इस नंबर लाइन के ऊपर है, ठीक है। उन्होंने बोला है कि represent on the number line, ठीक है, ये भी नहीं बोला है कि बी उसकी वैल्यू निकालिए, उसको रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन के ऊपर। तो ये जो सर्कल हमारे पास बना था, ये जो सर्कल था, इसको ए सी बी और ये डी, ठीक है। तो बी डी की आपने कंपास यहाँ से बी डी, बी और डी को मेजर करके कंपास आपने खोल लेनी है यहाँ पे, और ये खोल के आपने ऐसे एक डॉटेड लाइन लगा देनी है, तो ये ई पॉइंट हो जाएगा। अब ये बी ई, जितनी बी डी है उतनी ही बी ई है, ठीक है। आप चाहो तो स्केल के साथ मेजर करके लगा दो, वो कोई बात नहीं है। बी डी के जितनी ही बी ई है, so B E is the required value on the number line. तो ये नंबर लाइन के हमने नंबर लाइन पे ऊपर ये बना दी। ये इसके 5 स्टेप्स हैं, ठीक है, ये 5 स्टेप्स हैं। आप चाहो तो दोबारा इसे सुन लीजिए क्या क्या बोला गया है, ठीक है। तो इसको रिवाइंड करके दोबारा देख लीजिए। ये हम, ये यहाँ पे नहीं काम खत्म हो गया, इसको बनाएंगे हम एग्जैक्टली जैसे बनाया जाता है वहाँ पे मैं बना के आपको दिखाऊंगा। तो ये 9.2 और 9.3 या जो भी जो वैल्यू होगी आपकी, यही क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन में कुछ भी पूछा जा सकता है, 5.7, 3.8, कुछ भी वैल्यू, ठीक है, वो इसके साथ ही सॉल्व होगी। तो ये ऐसे ही सॉल्व किया जाएगा। इसको मैं जब आपको बनाऊंगा तो इसके पॉइंट्स आपने ऐसे ही लिखने जैसे ये मैंने लिखे हैं, हर बार ये सेम ही रहेंगे, ठीक है। मेक ए सर्कल विद जो भी है, फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है, गिवन वैल्यू ये जो है, draw the on the number line without, यहाँ पे विद लिख दिया, विदाउट, ठीक है, विदाउट अंडर रूट, बिना अंडर रूट के, means draw the given value, draw the number line, draw 9.2 centimetre on number line, यहाँ पे लिख दिया जाए, ठीक है। ऐसे आपने सबकी वैल्यूज ऐसे ही लिखनी है। फर्दर उसको आगे प्रोसीड करना है, 1 सेंटीमीटर, फिर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, फिर आपने एक सर्कल बनाना है, ठीक है, फिर बी डी हमारे पास रिक्वायर्ड वैल्यू आ जाएगी। तो कंपास की हेल्प के साथ आपने एक आर्क लगानी है, ठीक है, बी डी की जितनी बी डी की लेंथ है उतनी ही वो जा आगे जाके ई पे कट कर जाएगी, तो B E is the required value, जो हमारे पास रिक्वायर्ड वैल्यू होगी, ठीक है बेटे। Okay, good luck, take care, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।